हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप लोगों का इस यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class eighth science chapter 2 microorganisms friend and foe. इस चैप्टर के हम देखेंगे आज क्वेश्चन आंसर्स। तो शुरू करते हैं आज का लेसन। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, और इसका ए है microorganisms can be seen with the help of a dash, और यहाँ पे आएगा माइक्रोस्कोप। फिर बी है blue green algae fix dash directly from air and enhance fertility of soil, और यहाँ पे आएगा नाइट्रोजन। फिर सी है alcohol is produced with the help of dash, और यहाँ पे आएगा यीस्ट। फिर डी है cholera is caused by dash, और यहाँ पे आएगा बैक्टीरिया विब्रियो कॉलेरा। तो इस तरह से आप fill in the blanks solve करेंगे। फिर उसके बाद अगला है टिक द करेक्ट आंसर, और इसमें ए है yeast is used in the production of, तो यहाँ पे सेकंड वाला सही होगा, सेकंड ऑप्शन सही होगा, और इसे आप राइट टिक करेंगे, और ये है अल्कोहल। फिर उसके बाद बी है the following is an antibiotic, तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन स्ट्रेप्टोमाइसिन सही होगा, तो इसे आप यहाँ पे राइट टिक करेंगे। फिर सी है carrier of malaria causing protozoan is, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही है फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो, तो इसे आप यहाँ पे राइट टिक करेंगे। फिर उसके बाद हमारा डी वाला है the most common carrier of communicable diseases is, तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सही है हाउस फ्लाई, तो इसे आप राइट टिक करेंगे। और उसके बाद ई है द ब्रेड और idli dough rises because of, तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सही है और ये है ग्रोथ ऑफ यीस्ट सेल्स। फिर उसके बाद एफ है the process of conversion of sugar into alcohol is called, तो यहाँ पे हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा और ये है फर्मेंटेशन। तो इस तरह से आप टिक द राइट ऑप्शन को सॉल्व करेंगे। फिर उसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन है match the organisms in column A with their action in column B. तो हमारा ए है ए कॉलम में फर्स्ट है बैक्टीरिया और इसका आंसर इसके ठीक सामने लिखा हुआ है कॉजिंग कॉलेरा। तो बैक्टीरिया को आप कॉजिंग कॉलेरा से मैच करेंगे। फिर उसके बाद राइजोबियम, राइजोबियम को आप मैच करेंगे फिक्सिंग नाइट्रोजन के साथ। फिर है लैक्टोबैसिलस और लैक्टोबैसिलस को आप मैच करेंगे सेटिंग ऑफ कर्ड के साथ और यीस्ट को आप मैच करेंगे बेकिंग ऑफ ब्रेड के साथ। फिर है अ प्रोटोजोआन और इसको आप मैच करेंगे कॉजिंग मलेरिया के साथ। और फिर अ वायरस और इसे आप मैच करेंगे कॉजिंग एड्स के साथ। तो इस तरह से आप मैच द फॉलोइंग सॉल्व करेंगे। फिर उसके बाद can microorganisms be seen with the naked eyes, if not how can they be seen. तो इसका आंसर होगा microorganisms can not be seen by the naked eyes because they are very small, they can be seen only by using a microscope. फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, what are the major groups of microorganisms. और इसका आंसर होगा major group of microorganisms are as follows. ये है viruses, fungi, bacteria, protozoans, algae. तो ये हैं microorganisms के मेजर ग्रुप्स। उसके बाद अब हमारा अगला क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 6 और ये है name the microorganisms which can fix atmospheric nitrogen in the soil और इसका आंसर है राइजोबियम। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 7, write 10 lines on the usefulness of microorganisms in our lives और इसका आंसर है uses of microorganisms are listed below. First point है they help in cleaning the environment by decomposition of organic waste materials. फिर सेकंड पॉइंट है lactobacillus bacteria promotes the formation of curd, it multiplies in milk and converts it into curd. फिर थर्ड पॉइंट है bacteria are helpful in making of cheese, pickles and many other food items. फिर उसके बाद अगला पॉइंट है bacteria and yeast are also helpful in fermentation of rice, idli and dosa batter. फिर उसके बाद अगला पॉइंट है yeast are very important for baking industry for making breads, pastries and cakes. फिर अगला पॉइंट है microorganisms are used for production of alcohol, wine and acetic acid vinegar. फिर उसके बाद अगला पॉइंट है antibiotics are being produced from bacteria and fungi. फिर अगला पॉइंट है microorganisms are helpful in producing vaccines against disease causing agents.
फिर उसके बाद अगला पॉइंट है some bacteria are able to fix nitrogen from the atmosphere to enrich the soil with nitrogen and increase its fertility. फिर अगला पॉइंट है microorganisms are helpful in the making of manure. तो इस तरह से ये थे कुछ microorganisms के कुछ यूज़फुल बातें। फिर अगला है, अगला क्वेश्चन होगा इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर एट, और ये है write a short paragraph on the harmful effects of microorganisms. इसका आंसर है microorganisms cause diseases in plants and animals. Example, cholera in humans is caused by bacteria called Vibrio cholera. फिर सेकंड पॉइंट है in animals the virus causes foot and mouth diseases. फिर उसके बाद अगला पॉइंट है microorganisms spoil the foods by decomposing the food material. फिर उसके बाद अगला पॉइंट है some microorganisms spoil leather and clothes. Microorganisms are responsible for food poisoning. फिर उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, और ये है what are antibiotics, what precautions must be taken while using antibiotics. तो इसका आंसर होगा chemical agents that kill or stop the growth of disease causing bacteria are called antibiotics. Antibiotics should be taken only on the advice of a qualified doctor. Also, one must complete the course prescribed by a doctor.